हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है वो काफी सिंपल होने वाला है। जैसे कि जो लोग एंड्रॉइड से iPhone के ऊपर स्विच हो रहे हैं तो बहुत सारी छोटी-छोटी चीजें हैं जो iPhone में करना ट्रिकी है। तो उन सारी चीजों में screenshot लेना एक ट्रिकी ऑप्शन है, क्योंकि आप बहुत सारे लोगों को हो सकता है पता हो, बट जिन्हें नहीं पता है उनके लिए आज का वीडियो है। तो आज हम देखेंगे कि iPhone में आप screenshot कैसे ले सकते हो। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और या वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। तो iPhone में screenshot लेने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें समझनी है। अगर आपके पास यहाँ पे बटन वाला iPhone है जिसमें होम बटन आपको physical home button देखने मिल जाएगा, जैसे कि iPhone 11 में और, और हायर अपग्रेड्स में जो है आपको वहाँ पे बटन देखने नहीं मिल जाएगा जो कि होम बटन है। तो वहाँ पे जो है आपको सबसे सिंपल तरीका है screenshot लेने का, या तो आप पावर बटन आपको प्रेस करके रखना है, पावर बटन के साथ में आप यहाँ पे वॉल्यूम की जो है अपर वॉल्यूम की आप अगर दोनों एक साथ प्रेस करके छोड़ देते हो तो वहाँ पे आप screenshot ले सकते हो। बट वही सेम चीज़ अगर आप अभी यहाँ पे मेरे पास iPhone ऐसी है, इसमें अगर मैं करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो, मैं दोनों बटन यहाँ पे एक साथ प्रेस करके देखूंगा, power button and volume up की। तो यहाँ पे अगर मैं करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है। यहाँ पे मैं एक बार फिर से ट्राई करता हूँ, यहाँ पे मैंने दोनों बटन साथ में प्रेस किए तो आप देख सकते हो यहाँ पे screenshot तो नहीं निकला है, क्योंकि यहाँ पे physical home button है। तो जो भी iPhone के you know phones है जो physical home button के साथ आते हैं उनमें screenshot लेने का तरीका जो है वो यहाँ पे अलग है। तो आपको सिंपली यहाँ पे पावर बटन और होम बटन साथ में प्रेस करके एक बार छोड़ देना है, तो आप यहाँ पे जो है screenshot ले सकते हो। तो आपको जल्दी से यहाँ पे मैं तुरंत बता देता हूँ, यहाँ पे आपको पावर बटन जो आपको राइट हैंड साइड पे देखने मिल जाएगा, तो आपको पावर बटन क्लिक करना है और साथ ही में आपको यहाँ पे होम बटन भी क्लिक करना है। तो दोनों बटन जो आपको साथ में एक बार क्लिक करके छोड़ देना है और आपका screenshot जो है वो इजीली निकल जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो screenshot यहाँ पे मैंने ले लिया है, मैंने पावर बटन और होम बटन साथ में प्रेस करके छोड़ दिया। अभी यहाँ पे तो एक बेसिक screenshot जो है निकल चुका है। यहाँ पे आपको क्रॉप करके सेव करना होगा तो आप क्रॉप कर सकते हो यहाँ पे इतना ही, और डन के ऊपर अगर मैंने कर दिया तो यहाँ पे आपको और दो ऑप्शन आएंगे, save to photos and save to files. Save to photos करोगे तो यहाँ पे आपको फोटोज में जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो screenshot आपको विजिबल हो जाएगा। तो ये पहला तरीका है screenshot लेने का। अभी दूसरा तरीका मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अगर आप सफारी पे जाते हो और यहाँ पे हम एक एप्पल का वेबसाइट ओपन कर देंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी अगर मुझे ये पूरे पेज का अगर screenshot लेना है तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं यही सेम चीज़ यहाँ पे कहीं पे ट्राई करता हूँ screenshot लेने की, जैसे कि आप देख सकते हो इस पेज के ऊपर भी you know आपको कई सारे ऑप्शंस देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे होम पे जाते हैं हम, यहाँ पे आप देख सकते हो ये पेज नीचे तक है। अगर मैं इसका screenshot लेने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे तो screenshot तो आ गया है, बट यहाँ पे बस इतना ही screenshot आया, मैं इसे स्क्रॉल नहीं कर पा रहा हूँ। अगर मुझे फुल पेज का screenshot लेना है तो उसके लिए यहाँ पे सिर्फ सफारी में आपको ऑप्शन देखने मिल जाएगा। अगर आप सफारी में जाते हो तो यहाँ पे हम चेंज करते हैं, यहाँ पे एप्पल के साइड पे हम तुरंत आ गए हैं फिर से एक बार। और यहाँ पे मुझे फुल पेज का अगर screenshot लेना है तो वही सेम चीज़ फॉलो करनी है। Power button and home button आपको साथ में प्रेस करके रखना है यहाँ पे। तो मैं जल्दी से करके रख देता हूँ, आपको क्लिक करके छोड़ देना है। तो screenshot निकला है, screenshot निकलते ही आपको screenshot के ऊपर टैप करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो अभी भी मैं स्क्रॉल नहीं कर पा रहा हूँ, उतने जितना पार्ट डिस्प्ले के ऊपर विजिबल था वही पार्ट यहाँ पे विजिबल हो रहा है screenshot के अंदर। बट यहाँ पे दो चीज़ आप नोटिस करोगे, ऊपर के साइड पे आपको यहाँ पे स्क्रीन देखने मिल जाएगा और यहाँ पे आपको फुल पेज देखने मिल जाएगा। अगर मैं फुल पेज के ऊपर टैप करता हूँ तो आप ये साइड में बार देख सकते हो, ये पूरा पेज जो है यहाँ पे विजिबल हो चुका है स्टार्ट टू एंड। तो यहाँ पे सिंपली सिंपल तरीके से आप फुल पेज का screenshot लेके डन के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो सेव हो जाएगा। और आपको अगर क्रॉप करना होगा इमेज तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन भी आपको देखने मिलता है। बट यहाँ पे बस एक डिसएडवांटेज है कि आप जो है यहाँ पे जूम इन अगर करते हो तो आपको जूम इन करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ इतना ही पार्ट जो है वो देखने मिलेगा। तो यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आपको हो सकती है, अगर आपको पूरे पेज का screenshot लेना है तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि कौन सा पार्ट आपको रखना है कौन सा नहीं रखना है। तो यहाँ पे बस वो एक थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। तो अगर कैंसिल करते हो तो फिर से एक बार हम वही पेज के ऊपर आ चुके हैं। फुल पेज सिलेक्ट करके अगर मैं डन करता हूँ सिंपली, यहाँ पे इस टाइम फोटोज़ में सेव करने का ऑप्शन नहीं आता है, सेव पीडीएफ टू फाइल्स का ऑप्शन अगर मैं उसे कर देता हूँ तो यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे अभी मैंने रिप्लेस पे इसके लिए क्लिक किया है क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक लॉन्ग screenshot निकाला था। हम फाइल्स में जाके चेक करेंगे कि लॉन्ग screenshot जो है यहाँ पे निकला है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ लॉन्ग screenshot के ऊपर तो आप देख सकते हो स्टार्ट टू एंड जो है पूरा screenshot यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों यही सिंपल तरीका है। आपको अगर यही स्टेप्स आप फॉलो करते हो तो आप या तो एक नॉर्मल स्क्रीन का screenshot ले सकते हो। अगर आपको फुल पेज का screenshot लेना होगा तो सेम चीज आपको करना है, power button and home button आपको एक बार प्रेस करके छोड़ देना है और आप वहां पे फुल पेज सिलेक्ट करके डन के ऊपर क्लिक करने के बाद आप फुल पेज का screenshot जो है वो ले सकते हो।
तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, पहले सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को भी लाइक कर दो, क्योंकि ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स जो है मैं आगे भी बताने वाला हूं। तो अगर आपके कुछ भी सवाल है नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। मैं मिलता रहूंगा आप सबसे ऐसे ही अगली वीडियो में, मिलते हैं, धन्यवाद।